नमस्ते जी, नमस्ते। स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल में। आज हम बात करने वाले हैं Motorola G fifty four five G smartphone के बारे में। आप इस फ़ोन को परचेस करने की सोच रहे हैं तो इस वीडियो को ज़रूर आपको देखनी चाहिए ताकि आप इस फ़ोन के बारे में पूरी फीचर्स को जान सकेंगे। नहीं तो बाद में आप बोलोगे,
भारी मिस्टेक हो गया सर।
कोई बात नहीं, टेंशन मत लो, आपका भाई है ना आपको पूरी फीचर्स बताने के लिए। तो चलिए हम आपको बताते हैं इसकी पूरी स्पेसिफिकेशंस को। अगर हम बात करें इसकी अनबॉक्सिंग स्टाइल में तो इस बॉक्स के अंदर कुछ डॉक्यूमेंट मिल जाती है and SIM card tools, USB type C, charging cable, 33 watt का फास्ट चार्जिंग। बॉक्स के अंदर कुछ इतना ही सामान ठुसा हुआ रहता है। तो चलिए अब हम बात करेंगे इसके डिजाइन और कैश काफी गुड क्वालिटी के आती है। एंड गाइस नीचे speaker, USB type C, microphone, headphone jack है। लेफ्ट हैंड साइड में सिम कार्ड ट्रे एंड ऊपर की तरफ नॉइस कैंसलिंग माइक्रोफोन है एंड राइट हैंड साइड में वॉल्यूम लॉकर है and then power on off button. और अगर डिस्प्ले की बात करूं तो गाइस 6.5 इंच की full H D plus I P S L C D display देखने को मिल जाती है। 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट, 560 निट्स ब्राइटनेस के साथ आता है एंड आउटडोर में भी काफ़ी हद तक डिस्प्ले ब्राइट करता है। और अगर इसकी प्रोसेसर की बात की जाए तो इस फोन में Dimensity 7020 processor, L P D D R four RAM, U F S two point two storage, Android thirteen. तो चलिए अब हम कैमरा में फोकस करते हैं। 50 मेगापिक्सल मेन कैमरा O I S के साथ 8 मेगापिक्सल अल्ट्रा वाइड, यही माइक्रो डेप्थ का भी काम करता है एंड 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाती है। और अगर हम इसके कैमरे क्वालिटी की बात करें तो कुछ फोटोज मैंने क्लिक किए हैं, इसमें आप अंदाज़ा लगा सकते हैं एंड अपना ओपिनियन हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। अब बात करेंगे इसकी स्टोरेज की तो एट जी बी रैम के साथ one twenty eight G B storage internal storage देखने को मिल जाती है। अगर आप गेमिंग करना चाहते हैं तो ये आपके लिए नेक्स्ट लेवल हो सकता है। एंड गाइस मोटोरोला में आपको सिक्स थाउजेंड एम एच की बैटरी के साथ थर्टी थ्री वाट का फास्ट चार्जिंग, जिससे मैंने पहले भी आपको बताया, इसे लंबी समय तक आप चला सकते हैं। तो भाई ये था मोटोरोला का जी फिफ्टी फोर फाइव जी। ये दो वेरिएंट में आता है, एक आता है एट जी बी रैम के साथ one twenty eight G B storage and एक ट्वेल्व जी बी रैम के साथ two hundred fifty six G B का इंटरनल स्टोरेज। इस फोन की सारी फीचर्स मुझे बढ़िया ही लगा एंड आपको कैसा लगा बताना जरूर। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आए तो एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर दीजिएगा। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।